हेलो दोस्तों, तो कैसे हो आप सब। आपका भाई हाजिर है नई वैकेंसी के साथ। जैसा कि आपने थंबनेल में देखा है कि आज जो वैकेंसी आ रही है वो टॉप एमएनसी कंपनी की तरफ से आ रही है। यहाँ पे फ्रेशर कैंडिडेट अप्लाई कर सकता है। अगर आपने बीई और बीटेक किया है किसी भी ब्रांच में, electrical, mechanical, civil, electronics, chemical या किसी भी ब्रांच में अगर आपने बीई बीटेक किया है तो मेरे भाई ये वैकेंसी आपके लिए है। और यहाँ पे अभी ही जॉब ओपनिंग हुआ है, ठीक है, लेटेस्ट जॉब ओपनिंग हुआ है, तो सारे ब्रांच वाले एलिजिबल है यहाँ पे, ठीक है मेरे भाई। वीडियो को लास्ट तक पूरा देखना, स्किप मत करना, ठीक है मेरे भाई। तो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और पास वाले घंटी के आइकन को दबा दे ताकि आपको नई वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। और आपका भाई इस चैनल पे Engineering जॉब अपडेट लाता रहता है, तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। चलिए शुरू करते हैं। जैसा कि आप स्क्रीन पे देख ही पा रहे हैं कि जो वैकेंसी आ रहा है वो आ रहा है Jsw steel की तरफ से। यहाँ पे कैसे अप्लाई करना है वो पूरा स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बताऊंगा, तो वीडियो को लास्ट तक पूरा देखना मेरे भाई। सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने ब्राउज़र के अंदर गूगल को ओपन कर लेना है। वहाँ पे आप देख सकते हैं ऊपर टॉप पे आपको एक ऑप्शन दिखेगा, वहाँ पे आपको लिखना है Jsw steel, ठीक है। और साइड में आपको एक दिखेगा सर्च का ऑप्शन, तो आपको वहाँ पे सर्च करना है। जैसे आप सर्च पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको वेबसाइट ओपन हो जाएगा मेरे भाई। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि Jsw steel यहाँ पे लिख रखा है, तो मेरे भाई आपको यहाँ पे क्लिक करना है। मैंने सारे टैब ओपन पहले से ही कर रखे हैं ताकि आपका टाइम वेस्ट ना हो, ठीक है मेरे भाई। तो यहाँ पे देख देख सकते हैं, जैसे आप वेबसाइट ओपन करेंगे तो यहाँ पे आप वेबसाइट ओपन हो जाएगा, आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, ठीक है मेरे भाई। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं टॉप पे आपको थ्री डॉट दिखेंगे यहाँ पे, तो मेरे भाई इसी पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एक वापस से न्यू टैब ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं कैरियर का ऑप्शन दिख रहा है, तो मेरे भाई आपको इसी पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे वापस एक न्यू टैब ओपन हो जाएगा, आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। और ये टॉप एमएनसी कंपनी में आता है मेरे भाई, बहुत बढ़िया अपॉर्चुनिटी है, ठीक है। सारी ब्रांच वाले एलिजिबल है, तो वीडियो को पूरा देखना। यहाँ पे आप देख सकते हैं सी ओपनिंग एट J S W लिख रखा है, तो आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे वापस एक न्यू टैब ओपन हो जाएगा। तो मेरे भाई आपको यहाँ पे क्या करना है मैं आपको पूरा बता देता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे एक सर्च का ऑप्शन, आपको इस पर क्लिक करेंगे तो आपको जॉब सर्च होने लग जाएगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं आपके सामने बहुत सारी जॉब ओपनिंग आ रखी है, ठीक है मेरे भाई। तो मैं आपको पूरा बताऊंगा। यहाँ पे जो जॉब निकल रखा है वो सारा फ्रेशर के लिए है और कुछ जॉब है जो एक्सपीरियंस वालों के लिए है। तो वन बाय वन हम सारी जॉब को डिस्कस करेंगे, ठीक है। आप यहाँ पे देख सकते हैं फ्रंट लाइन एग्जीक्यूटिव का जॉब निकल रखा है। डिपार्टमेंट आप यहाँ पे देख सकते हैं, लोकेशन आपका महाराष्ट्र इंडिया का रहने वाला है, ठीक है। और एम्प्लॉयमेंट आप देख सकते हैं, और सोलह अक्टूबर को ये जॉब पोस्ट हुआ है।
दूसरा जो जॉब पोस्ट हुआ है वो फ्रंट लाइन एग्जीक्यूटिव का है, एच आर डिपार्टमेंट के अंदर हुआ है, गुजरात का आपका लोकेशन रहने वाला है, वो भी सोलह अक्टूबर को हुआ है। तीसरा जो जॉब पोस्ट हुआ है फ्रंट लाइन एग्जीक्यूटिव का, वो भी एच आर डिपार्टमेंट का, लेकिन इसका जो लोकेशन रहेगा वो लोकेशन आपका अलग रहेगा, महाराष्ट्र इंडिया का रहेगा, ठीक है। ट्रेनिंग का आपका पोजीशन रहेगा। पंद्रह अक्टूबर को ये जॉब पोस्ट हुआ है। वन बाई वन हम सारी जॉब को डिस्कस करेंगे, तो टेंशन लेने वाली कोई बात नहीं है। यहाँ पे आप देख सकते हैं अगला जो पोस्ट हुआ है वो इंजीनियर का जॉब पोस्ट हुआ है, एच आर आपका डिपार्टमेंट रहने वाला है और आपका महाराष्ट्र इंडिया का आपको लोकेशन रहेगा। ट्रेनिंग का आपका पोजीशन रहेगा। पंद्रह अक्टूबर को जॉब पोस्ट हुआ है, ठीक है। आप यहाँ पे देख सकते हैं सेक्शनल इंचार्ज का रहने वाला है और ये जो जॉब है बी ए बी कॉम वाले यहाँ पे अप्लाई कर पाएंगे, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं फोर्टीन अक्टूबर को यहाँ पे जॉब पोस्ट हुआ है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो जॉब पोस्ट हुआ है वो आठ अक्टूबर को हो रखे है कुछ जॉब पोस्ट, वो भी फ्रेशर के लिए। तो वन बाय वन हम सबको डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे मैंने सारे टैब पहले से ओपन कर रखे हैं, तो टेंशन लेने वाली कोई बात नहीं है मेरे भाई, सारे टैब पहले से ओपन कर रखे हैं। यहाँ पे आप देख फ्रंट लाइन एग्जीक्यूटिव का जॉब पोस्ट हुआ है, ठीक है। महाराष्ट्र का आपको लोकेशन रहेगा, ठीक है। सोलह अक्टूबर को जॉब पोस्ट हुआ है, एम्प्लॉयमेंट आपका परमानेंट रहने वाला है, ठीक है। एक्सपीरियंस यहाँ पे फ्रेशर मांगा है, जीरो ईयर का एक्सपीरियंस यहाँ पे मांगा गया है। अप्लाई कैसे करना है मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे देख सकते हैं टॉप पे लिख रखा है अप्लाई फॉर this job, इस पर आप क्लिक करेंगे तो आप अप्लाई कर पाएंगे। मैं आपको पूरा बताऊंगा कि अप्लाई कैसे करना है, ठीक है। पहले हम सारी जॉब को डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं जो दूसरा जॉब पोस्ट है वो गुजरात लोकेशन के लिए हुआ है, ठीक है। आपका गुजरात आपका लोकेशन रहने वाला है फ्रंट लाइन एग्जीक्यूटिव का, एम्प्लॉयमेंट आपका परमानेंट रहेगा। सोलह अक्टूबर को जॉब पोस्ट हुआ है। एक्सपीरियंस यहाँ पे कुछ नहीं मांगा, मतलब कि एक्सपीरियंस यहाँ पे फ्रेशर मांगा है। अगर आप फ्रेशर है, फ्रेशर के लिए बढ़िया अपॉर्चुनिटी है मेरे भाई। कोई सी भी ब्रांच एलिजिबल है यहाँ पे, अगर आपके सिविल, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल कोई भी है तो आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। जेएसडब्ल्यू छोटी कंपनी तो है नहीं, वहाँ पे अलग अलग डिपार्टमेंट रहते हैं। यहाँ पे देख पा रहे हैं टॉप पे आपको अप्लाई फॉर this job पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट जॉब की बात कर लेते हैं। यहाँ पे यहाँ पे निकल रखा है फ्रंट लाइन एग्जीक्यूटिव का, जॉब लोकेशन आपका महाराष्ट्र का रहेगा और यहाँ पे जो डिपार्टमेंट है वो एच आर डिपार्टमेंट रहने वाला है। ट्रेनिंग का आपका पोजीशन रहेगा, ठीक है मेरे भाई। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जीरो ईयर का एक्सपीरियंस मांगा है, मतलब कि फ्रेशर बंदा यहाँ पे मेरे भाई अप्लाई कर पाएगा। अप्लाई करने के लिए यहाँ पे आप देख सकते हैं अप्लाई फॉर this job पे आप क्लिक करके अप्लाई कर सकते हैं। मैं आपको बताऊंगा कि कैसे अप्लाई करना है, तो फिक्र वाली कोई बात नहीं है। यहाँ पे फ्रेशर बंदे अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपकी ब्रांच कोई भी है, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल या सिविल है, तो मेरे भाई आप अप्लाई कर पाएंगे, तो डरने वाली कोई बात नहीं है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एच आर डिपार्टमेंट रहने वाला है, इंजीनियर का पोस्ट निकला है, महाराष्ट्र आपका लोकेशन रहेगा। पंद्रह अक्टूबर को ये जॉब पोस्ट हुआ है, एम्प्लॉयमेंट आपका ट्रेनी रहने वाला है। एक्सपीरियंस यहाँ पे जीरो ईयर का मांगा है, मतलब कि फ्रेशर बंदा अप्लाई कर सकता है। अगर आपकी ब्रांच इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल या सिविल है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे ब्रांच के बारे में कुछ बता नहीं रखा। यहाँ पे आप देख सकते हैं टॉप पे अप्लाई फॉर this job पे क्लिक करके आप अप्लाई कर पाएंगे। नेक्स्ट वैकेंसी की बात कर लेते हैं मेरे भाई। यहाँ पे जो निकल रखा है जॉब वो फ्रंट लाइन एग्जीक्यूटिव का निकला है, ठीक है। महाराष्ट्र आपका लोकेशन रहने वाला है। आठ अक्टूबर को जॉब पोस्ट हुआ है, ठीक है। एक्सपीरियंस यहाँ पे फ्रेशर मांगा है, फ्रेशर बंदे अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पे टॉप पे देख सकते हैं अप्लाई फॉर this job आप क्लिक करके अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट जॉब की बात कर लेते हैं, पहले सारी जॉब की बात कर लेते हैं, उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि कैसे अप्लाई करना है, ठीक है मेरे भाई। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं फ्रंट लाइन एग्जीक्यूटिव का महाराष्ट्र लोकेशन रहने वाला है। आठ तारीख को जॉब पोस्ट हुआ है, प्लांट टू के लिए, वो प्लांट वन के लिए था। एक्सपीरियंस यहाँ पे फ्रेशर मांगा है, फ्रेशर बंदे अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे ब्रांच का कुछ दे नहीं रहेगा, तो सारे ब्रांच एलिजिबल यहाँ पे। यहाँ पे आप देख सकते हैं अप्लाई फॉर this job पे क्लिक करके आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट वैकेंसी की बात कर ले कर लेते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं स्क्रीन पे आ चुकी है। जो यहाँ पे जो वैकेंसी आ रखा है वो आ रहा है यूनिट इंचार्ज का, ठीक है। यहाँ पे बीकॉम वाले बंदे, एम बी ए वाले बंदे अप्लाई कर सकते हैं। बिजनेस प्लानिंग एंड कॉस्टिंग का दे रखा है, ठीक है। आप यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेशर बंदे अप्लाई कर पाएंगे। अगर आपके कोई भाई बंधु है जिन्होंने बीकॉम कर रखा है या एमकॉम कर रखा है तो उनको सजेस्ट कर सकते हैं। बढ़िया वैकेंसी है, आठ तारीख को निकल रखा है। अप्लाई फॉर the job पे क्लिक करेंगे तो आप अप्लाई कर पाएंगे। नेक्स्ट वैकेंसी का देख लेते हैं मेरे भाई, और ये लास्ट वैकेंसी है, फिर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे अप्लाई करना है। आप यहाँ पे देख सकते हैं फ्रंट लाइन एग्जीक्यूटिव का वैकेंसी यहाँ पे निकल रखा है, स्क्रीन पे आप देख सकते हैं। महाराष्ट्र लोकेशन रहने वाला है, ठीक है। इलेक्ट्रिकल मेंटेनेंस डिपार्टमेंट आपका रहेगा। आठ तारीख को जॉब निकल रखा है, ठीक है। फ्रेशर बंदे यहाँ पे अप्लाई कर पाएंगे। अप्लाई फॉर the job पे क्लिक करके आप अप्लाई कर सकते हैं। अब बात आई कि अप्लाई कैसे करना है, तो अप्लाई कैसे करना है मैं आपको बता देता हूँ। जैसे ही आप अप्लाई फॉर the job पे क्लिक करेंगे तो मेरे भाई आपके सामने न्यू टैब ओपन हो जाएगा, आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। तो मेरे भाई सबसे पहले आपको क्या करना है मैं आपको बता देता हूँ स्टेप बाय स्टेप। आपको सबसे पहले लॉगिन करना है। आपको यहाँ पे अपने मेल आईडी से लॉगिन कर सकते हैं, ठीक है, या फिर आप लिंक्डइन, जो आपने लिंक्डइन पे आईडी बना रखी है उससे भी लॉगिन कर सकते हैं। आपने नहीं बनाई तो बना ले। लिंक्डइन एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ पे बहुत सारी जॉब पोस्ट होती रहती है और मैं भी वहीं से जॉब लाता हूँ बहुत सारी जॉब्स, ठीक है। तो आप वहाँ, अगर आपने हमारे लिंक्डइन आईडी को फॉलो नहीं किया तो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया, आप डायरेक्टली वहाँ पे क्लिक करके उसको फॉलो कर सकते हैं। मैं वहाँ पे भी जॉब पोस्ट डालता रहता हूँ, ठीक है। आपको लॉगिन कर लेना है यहाँ पे, ठीक है। उसके बाद आप जैसे ही लॉगिन करेंगे तो यहाँ पे ऑप्शन आ जाएगा अप्लाई का। इस पर अप्लाई पे क्लिक करेंगे तो आप अपना रिज्यूम अपलोड करके वहाँ पे अप्लाई कर पाएंगे, ठीक है मेरे भाई। तो फ्रेशर के लिए बढ़िया अपॉर्चुनिटी है मेरे भाई। तो अगर आपकी ब्रांच कोई सी भी है तो यहाँ पे अप्लाई कर दीजिए। जे एस डब्ल्यू कोई छोटी कंपनी नहीं है, बहुत बड़ी कंपनी है स्टील के अंदर, ठीक है मेरे भाई। बहुत बढ़िया अपॉर्चुनिटी है सारी ब्रांच के लिए। सैलरी भी काफ़ी बढ़िया रहने वाला है आपका, तो सैलरी की टेंशन ना ले। और यहाँ पे आपका जॉब परमानेंट बेसिस पे रहेगा, कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे नहीं रहने वाला, परमानेंट बेसिस पे रहेगा। तो मेरे भाई आज के लिए बस इतना ही। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें उन लोगों तक जिनको जॉब की नीड है, एंड कमेंट करके ज़रूर बताएं आप कौन सी जॉब सर्च कर रहे हैं, ताकि वो जॉब आपके लिए हम ला सकें। And WhatsApp, Telegram, LinkedIn, Facebook से जुड़ने के लिए हमने डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है, आप डायरेक्टली वहां पे क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हैं। ऑल the very best, जय हिंद।